हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Cybotech campus Nawada में। आज के वीडियो में हम लोग सीखने जा रहे हैं कि एक्सेल में आप अपना Calculator कैसे बनाते हैं। देखिए, यहाँ पे मैंने एक Calculator बना के रखा है। पहले मैं आउटपुट दिखा दूँ आप लोगों को ताकि समझ में आए कि टॉपिक का एक्चुअल मतलब यहाँ पे क्या है। जैसे ये मैंने फॉर्म डिज़ाइन किया है, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे अपने स्क्रीन पे माई Calculator इसका टाइटल है। और यहाँ पे अगर मैं सपोज यहाँ इंटर फर्स्ट इंटीजर के बगल में जो टेक्स्ट बॉक्स है यहाँ पे सपोज मैं डालता हूँ 200 और सेकेंड इंटीजर में मैं डाल देता हूँ 43। अब यहाँ पे ये बटन्स हैं, प्लस एडिशन के लिए है, मैंने एक्सप्लेन भी कर दिया बगल में, माइनस सब्ट्रैक्शन के लिए है, उसी ढंग से मल्टीप्लिकेशन का बटन है, डिवीजन का बटन है, रिमाइंडर का बटन है और फाइनली एग्जिट या क्विट का बटन है। तो आप जैसे ही एडिशन पे क्लिक करते हैं तो आप देखते हैं कि आपका ये जो दो नंबर आपने डाला इसका जो एडिशन है ये तीसरे टेक्स्ट बॉक्स में आ गया। इसी ढंग से अगर आप सब्ट्रैक्शन पे क्लिक करते हैं तो आप देखते हैं कि यहाँ पे सब्ट्रैक्शन के बाद जो रिजल्ट है वो चला आया। सिमिलरली मल्टीप्लिकेशन भी आ रहा है, डिवीजन भी आ रहा है, रिमाइंडर आ रहा है, मतलब कि रिमाइंडर का मतलब है कि 200 में 200 में 43 से मतलब 43 से भाग लग रहा है, डिवीजन ऑपरेशन हो रहा है और जो शेषफल है, जो रिमाइंडर है वो आपका आ जा रहा है। फाइनली आप चाहते हैं कि ये Calculator बंद हो जाए तो आपको यहाँ से एग्जिट पे क्लिक करना है, ये आपका Calculator बंद हो गया। लेकिन अब सवाल है कि ये चीज़ डिज़ाइन कैसे होगा, यही आज का जो बेसिक थीम है इस वीडियो का वो ये है। तो इस वीडियो के अंत तक बने रहेंगे, किसी भी पार्ट को स्किप नहीं करेंगे, बहुत ध्यान से देखेंगे, समझेंगे। है तो बहुत आसान चीज़, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, तो इसको दे चलिए सीखते हैं ये काम होता कैसे है। ये देखिए, सबसे पहले ये मैं यहाँ पे एक्सेल 2016 यूज़ कर रहा हूँ और यहाँ पे मेरे पास डेवलपर का रिबन है। हो सकता है आपके पास ये डेवलपर रिबन नहीं हो तो आपको क्या करना है कि फाइल मेनू पे क्लिक करना है, ऑप्शंस में आना है। ये एक्सेल ऑप्शंस का एक डायलॉग बॉक्स खुलेगा। यहाँ देखिए कस्टमाइज रिबन ऑप्शन है, उस पर क्लिक करना है। यहाँ आपको ये डेवलपर मिलेगा जो कि मैं मेरे सिस्टम में ये चेक किया हुआ है, चूंकि मैंने चेक किया है। तो यहाँ आप इसको अगर अनचेक आपके पास है तो देखिए अनचेक होने की वजह से ये आपके पास नहीं आएगा। तो आपको फाइल मेनू पे क्लिक करके ऑप्शंस में आना है, यहाँ पे कस्टमाइज रिबन में आना है और ये डेवलपर वाले चेकबॉक्स को चेक करके और ओके कर देना है। तो जैसे मेरे पास ये डेवलपर का रिबन आ रहा है, आपके पास भी आ जाएगा। अब इस डेवलपर के रिबन के अंदर जब आप क्लिक करेंगे इस पे तो आप देखेंगे यहाँ पे विजुअल बेसिक है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये देखिए मैंने एक्चुअली यहाँ यूजर फॉर्म 2 ये बना के रखा हुआ था, जिसके वजह से ये चीज़ आपका आ रहा था।
ये जो आ रहा था। तो आइए सीखते हैं कि ये चीज़ बनता कैसे इस ये चीज़ जो मैंने बना के रखा है और वो चीज़ मैं अभी हटा दे रहा हूँ, ये भी मैं हटा दे रहा हूँ यहाँ से। ये आपका ऐसे आएगा, खुलेगा जब, तो आपको करना क्या, इंसर्ट में आना है, अपना एक यूज़र फॉर्म बनाना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे ये यूज़र फॉर्म आपका आ गया, और ये भी नहीं आएगा, आप ये यूज़र फॉर्म आ गया तो अब जो है आप इसको अपने हिसाब से साइज कर लेंगे, मतलब इसका हाइट और विड्थ आप बढ़ा लेंगे। ये करने के बाद आपको व्यू में आना है और यहाँ से क्या करना है भाई, तो टूल बॉक्स को क्लिक कर देना है। तो ये टूल बॉक्स आ गया। इसी में यहाँ देखिए ये लेबल है, इस लेबल को आप लीजिए और यहाँ पे मैसेज देने के लिए जैसे enter first integer, enter second integer, आप एक लेबल बना लीजिए। उसके बाद इसी ढंग से तीन लेबल मैं ले लेता हूं और साइज और पोजीशन जो है वो बहुत ध्यान से रखना है, इक्वलिटी होना ही चाहिए। जैसे देखिए अभी अब आप अगर इक्वलिटी नहीं होगा ना तो बाद में भी आप इसको चेंज कर सकते हैं, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, इसमें थोड़ा समय लगेगा लेकिन हो तो जाएगा ही। अब ये तीन टेक्स्ट बॉक्स आपने, तीन लेबल आपने ले लिया और उसी ढंग से यहाँ पे मैं एक टेक्स्ट बॉक्स लेता हूँ। पहले मैं सारा कंट्रोल जो इस Calculator में यूज होने वाला है वो पहले मैं रख ले रहा हूँ अपने पास, ताकि फिर इसके कोडिंग के हिस्से में चला जाए और इसको फिर बना लिया जाए। अब देखिए ये थोड़ा छोटा हो रहा है, तो चलिए डिज़ाइन है, आप अगर चाहें तो इसको बिल्कुल एक्यूरेटली आप ऐसे भी डिज़ाइन कर सकते हैं, लेकिन एक्यूरेटली डिज़ाइन करने में वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाएगा क्योंकि समय लगेगा डिज़ाइन करने में। तो मैं एक आप लोगों को ऐसे करके दिखा दे रहा हूँ, उसके बाद से जल्दी जल्दी हम लोग ये वीडियो बनाने की वजह से इसको जो है अलग अलग हाइट विड्थ का भी रहेगा, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, वो तो बाद में आप लोग सेट कर लेंगे। तो ये तीसरा टेक्स्ट बॉक्स भी मैं ले लेता हूँ यहाँ से। तो चलिए ये आपका अलग अलग आ गया। हालांकि देखिए ये विड्थ जो है इधर उधर हो गया है तो कोई बात नहीं है। ये देखिए एक एक्स्ट्रा टेक्स्ट बॉक्स अगर आ गया तो आप इसको यहाँ से हटा सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं। जैसे ये आपका विड्थ थोड़ा सा हाइट विड्थ ज़्यादा कम जो भी है तो इसको आप लोग एडजस्ट कर लेंगे। और उसी तरह से अब हम लोग इधर बटन बनाते हैं, पांच बटन हम लोगों को बनाना है। तो ये देखिए कमांड बटन वन है, यहाँ पे हम लोग एडिशन का एक बटन ये हम लोगों ने ले लिया। उसके बाद एक और बटन हम लोग ले लेते हैं सब्ट्रैक्शन के लिए, एक और बटन फिर हम लोग ले लेते हैं मल्टीप्लिकेशन के लिए, और फिर एक बटन लेते हैं डिवीज़न ऑपरेशन के लिए, एक बटन आप लोग ले लेते हैं रिमाइंडर के लिए, और यहाँ पे एक बटन क्विट या एग्जिट के लिए आप ले लेते हैं। तो देखिए मैंने चूंकि ये जल्दी में मैं डिज़ाइन कर रहा हूँ इसीलिए ये परफेक्टली पोजीशनड नहीं है। ये चीज़ आप लोगों को समझ में आ रही होगी ये बात कि ये जो है आपका परफेक्टली पोजीशन नहीं है, लेकिन आप चाहे तो इसको बिल्कुल परफेक्टली आप प्लेस कर सकते हैं। वो आप लोग प्रैक्टिकल जब इसका करेंगे तो आप लोगों को वो काम कर लेना है, ठीक है। अब ये आपका देखिए अभी इस चीज़ को मैं हटा देता हूँ से। अब यहाँ जब आप क्लिक कर रहे हैं तो ये आपका ऐसा कुछ आ रहा है, ठीक है, कोई बात नहीं है। अब जो है आपको क्या करना है, ये थोड़ा सा इधर भाग रहा था, इसको थोड़ा सही कर लेता हूँ, कोई बात नहीं। अब जो है आप डबल क्लिक करेंगे तो देखिए ये आपका यूजर फॉर्म का क्लिक इवेंट खुला। कहाँ आपने डबल क्लिक किया, तो इस फॉर्म पे डबल क्लिक किया, फॉर्म पे। कोई बात नहीं, यहाँ क्लिक इवेंट को आपको कर लेना है इनिशियलाइज पे चेंज, और ये जो क्लिक है अगर आप इसको चाहें तो मिटा भी सकते हैं, इसका कोई काम है नहीं एक्चुअली। अब आप लिखते हैं, देखिए यहाँ दो तरीका है प्रॉपर्टी सेट करने का, मैं पहले एक तरीका बता रहा हूँ। मी, मी का मतलब होता है जो यूजर फॉर्म आपका है वो डिनोट करता है मी, तो मी डॉट कैप्शन इक्वल्स मैं यहाँ डाल दे रहा हूँ Calculator, Calculator, ओके। उसके बाद मुझे ऐसा लगता है ना कि बैक कलर मैं थोड़ा सा येलो दूं, तो वीबी येलो आपको लिखना होगा। ये वीबी येलो यहाँ पे कांस्टेंट है, देखिए थोड़ा सा आपने कोड लिखा, ये देखिए आपका येलो हो गया। अब अब जो है लेबल वन के लिए आपको डिजाइन करना है, तो आप ऐसे भी देखिए, अब लेबल वन का बहुत सारा प्रॉपर्टी मैं डिजाइन करूंगा, दिखा रहा हूं। तो मैं क्या करता हूं ना कि ऊपर लिख देता हूं विथ लेबल, विथ लेबल वन, पहला लेबल क्या है उसका नाम लेबल वन है, जो कि एंड विथ के साथ बंद होगा। और बार बार लेवल वन लिखने की जरूरत नहीं होगी इस मेथड में, आप लिखेंगे dot caption equals enter first integer, आप ऐसा आपने लिख दिया। उसके बाद आपने लिखा dot suppose back colour, back colour आप आपने रख दिया वीबी रेड। उसके बाद डॉट फॉन्ट, फॉन्ट में आप चाहते हैं एरियल ब्लैक आए तो एरियल ब्लैक आएगा। Dot font dot size equals तो साइज आप चाहते हैं कि 20 साइज में आए। एक बार आप जब सेट कर लेना तो ये चीज़ देख ले कि हाँ ये सही आ रहा है बिल्कुल। अब देखिए थोड़ा सा इंटर फर्स्ट इंटीजर जो आपका आ रहा है ये बिल्कुल लेफ्ट तरफ सटा हुआ है, इसको थोड़ा सा आप बीच में लाना चाहते हैं, हल्का सा स्पेस आप दे दीजिए। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, ये डबल क्लिक करके यहाँ पे यहाँ पे आपको हल्का सा स्पेस दे देना है, जगह तो दाहिने है। और इस कोड जल्दी लिखने के लिए आप चाहे तो इसको आप फिर जैसे मैंने लेवल वन के लिए लिखा, आप लेवल टू के लिए इंडिविजुअली आप लिखिए, फिर लेवल थ्री के लिए लिखिए, लेकिन मैं कॉपी पेस्ट का इस्तेमाल कर ले रहा हूँ। यहाँ पे मैंने लिख दिया लेवल टू के लिए, यहाँ पे मैंने फर्स्ट के जगह सिर्फ यहाँ पे क्या किया, सेकंड कर दिया बस। उसी ढंग से लेवल थ्री के लिए भी मैंने कोड लिखा, यहाँ पे रिजल्ट इज मुझे लिखना है, तो मैंने लिखा रिजल्ट इज और ये आपका ये ऐसे आ गया। अब आप जब इसका आउटपुट देखेंगे तो आप देखेंगे कि देखिए पहले में इंटर फर्स्ट इंटीजर आ रहा है, दूसरे में इंटर सेकंड इंटीजर आ रहा है और तीसरे में रिजल्ट आ रहा है। ये आपका सेटिंग हो गया। अब आप चाहते हैं कि टेक्स्ट बॉक्स वन जो आपका है, टेक्स्ट बॉक्स वन डॉट, इसका आप चाहते हैं कि फॉन्ट का जो साइज है ये हो जाए सपोज 18। एक बार 18 करके आप देखें कि क्या होता है। यहाँ पे आप ठीक है, आप चाहे तो थोड़ा साइज और बढ़ा सकते हैं, लेकिन चलिए 18 भी ठीक है। तो यही साइज आप तीनों टेक्स्ट बॉक्स के लिए आपको सेट करना है, इसलिए आपको टेक्स्ट बॉक्स टू का भी फॉन्ट साइज वही लिखना है और यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स थ्री का भी फॉन्ट साइज वही कर देना है। अब इसके बाद आपको क्या करना है कि जो कमांड बटन है आपका पहला वाला वन, उसका कैप्शन आप लिखना चाहते हैं कि कैप्शन में प्लस आए, और यहाँ पे आप हिंट के लिए लिख दे रहे हैं कि प्लस मतलब पढ़ के समझ में आ जाए कि एडिशन होगा। उसी ढंग से आप कमांड टू का, कमांड बटन टू का आप कैप्शन सेट करना चाहते हैं, जिसमें आप चाहते हैं कि यहाँ पे सब्ट्रैक्शन आए। कमांड बटन थ्री का मल्टीप्लिकेशन आए, कमांड बटन फोर का जो मैसेज है उसमें चला आए डिवीजन।
कमांड बटन फाइव में, और सबका आपको सिंबल भी चेंज करना है, यहाँ माइनस, यहाँ एस्ट्रिक, यहाँ बाई, और यहाँ सपोज आपको परसेंट दे देना है। आप मॉड भी लिख सकते हैं उसके जगह पे, रिमाइंडर, और एक आपको बना देना है एग्जिट के लिए, एग्जिट या क्विट, जो भी आपको लिखना है। तो देखिए अब ये आपका हल्का छोटा सा डिज़ाइन बन के तैयार हो गया। अब आप यहाँ पे सोच रहे हैं कि हम नंबर डाल के, दो नंबर डाल के, और यहाँ पे अगर हम कुछ लिखें तो ये आप क्लिक वगैरह करें तो नहीं हो पाएगा। इसलिए नहीं हो पाएगा क्योंकि देखिए आपने इसके लिए कोड लिखा नहीं है। जैसे आप यहाँ पे एडिशन करना चाहते हैं तो ऐड कहाँ से होगा, आपने तो सिर्फ एक डिज़ाइन तैयार किया। अब आपको यहाँ कोड लिखना होगा, तो आप कमांड बटन वन पर जैसे ही डबल क्लिक करेंगे ना तो इसका क्लिक इवेंट खुल गया। अब यहाँ पे आपको तीन वेरिएबल ले लेना है। सपोज मैंने लिया नम वन, नंबर वन को रखने के लिए, पहला टेक्स्ट बॉक्स वाले वैल्यू को रखने के लिए। नम टू वेरिएबल मैंने लिया जो मैं टेक्स्ट बॉक्स टू में डालूंगा उसको रखने के लिए, और रिजल्ट मैंने लिया जो भी आपका ऑपरेशन होगा plus minus asterisk by remainder जो भी होगा उसके हिसाब से जो रिजल्ट आएगा उसको रखने के लिए। और सपोज मैं चाहता हूं कि वो सारा ऑपरेशन इंटीजर के ऊपर परफॉर्म हो, तो ऐसा मैंने लिख दिया। उसके बाद मैं लिखता हूं नम वन में रखो कन्वर्ट टू इंटीजर। यहां सी I N T का यूज क्यों करना पड़ा समझिए इस चीज को। टेक्स्ट बॉक्स में आप जो भी चीज लिखते हैं वो टेक्स्ट टाइप होता है, उसको कन्वर्ट करना होगा इंटीजर में, क्योंकि नम वन आपका इंटीजर है और इंटीजर में कन्वर्ट, नंबर इंटीजर क्यों है, नम वन इंटीजर क्यों है, क्योंकि आपको जो ऑपरेशन करना है वो इंटीजर पे ही परफॉर्म करेगा, तो इसलिए इंटीजर लेना है और इंटीजर में कन्वर्ट कर लेना है। अब यहाँ पे नम टू में मैंने रख दिया text box two dot text और रिजल्ट में मैंने रख दिया नम वन का जो वैल्यू आया है और वो प्लस नम टू, दोनों को ऐड करके मैंने रख दिया। और जो रिजल्ट आ रहा है उसको मैं रख दे रहा हूं टेक्स्ट बॉक्स थ्री में, रिजल्ट के वैल्यू को। अब बहुत छोटा सा कोडिंग अब बचा है, ये आपका एडिशन देखिए होने लगेगा इसके वजह से। अभी आप यहाँ बारह सौ डालिए और यहाँ सपोज थर्टी फोर डाल दीजिए, ऐड तो हो रहा है लेकिन सब्ट्रैक्ट नहीं हो रहा है, मल्टीप्लाई नहीं हो रहा है, क्योंकि आपने सिर्फ एडिशन वाले बटन के लिए कोड लिखा है। अब आप कमांड टू पर क्लिक कीजिए, मैंने कॉपी कर लिया है इसलिए मुझे, मैं कंट्रोल we से पेस्ट कर ले रहा हूं और प्लस के जगह सिर्फ माइनस, आप लोग भी वैसे ही करेंगे, जल्दी कोड लिखा जाएगा। और यहाँ जो कमांड बटन थ्री है ये एस्ट्रिक का बटन है, तो इस पर डबल क्लिक करके इसके क्लिक इवेंट में आपको लिख देना है एस्ट्रिक, जो कि मल्टीप्लिकेशन हो रहा है। कमांड बटन फोर में आपको लिख देना है कंट्रोल we करके बाई, डिवीजन के लिए।
और कमांड बटन फाइव में आपको लिख देना है, चूंकि रिमाइंडर आपको रखना है, मॉड। तो ये आपका चार ऑपरेशन के लिए आपने, पांच ऑपरेशन के लिए आपने लिख दिया। और कमांड सिक्स में बहुत छोटा सा कोड है, लिखना है अनलोड मी। और उसके बाद जब आप इस इसके आउटपुट को रन करा के अब आप आउटपुट देखेंगे, सपोज मैंने डाल दिया बारह सौ, ट्वेल्व हंड्रेड एंड फोर्टी वन। अब देखिए ऐड पे क्लिक कीजिए, देखिए एडिशन आ गया थर्ड टेक्स्ट बॉक्स में। सब्ट्रैक्शन पे क्लिक कीजिए, सब्ट्रैक्शन आ गया। मल्टीप्लिकेशन पे क्लिक कीजिए, अब ये ओवरफ्लो आ रहा है, क्या बात है भाई। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा लंबा वैल्यू मैंने रख दिया। आप इसको देखिए, इस चीज़ को फिर मैं अगले वीडियो में डिस्कस करूँगा। आप थोड़ा छोटा वीडियो रख दिए, यहाँ पे आप रख लीजिए वैल्यू, जैसे मैंने रखा 120 और यहाँ पे मैंने रख दिया सपोज 13। ये आपका एडिशन आ गया, सब्ट्रैक्शन आ गया, मल्टीप्लिकेशन आ गया, डिवीज़न आ गया, रिमाइंडर आ गया, है ना। और फाइनली ये आपका जब आप एग्जिट पे क्लिक करेंगे तो ये एग्जिट हो गया। तो ये आपका कौन सा फॉर्म है, देखिए ये एक्सप्लोरर से देखिए आप किस फॉर्म पे डिजाइन कर रहे थे। यहाँ प्रोजेक्ट एक्सप्लोरर है, कंट्रोल आर इसका शॉर्टकट है। तो आप देखेंगे कि ये ये जो आपका काम हो रहा था ये यूजर फॉर्म वन पे हो रहा था, ठीक है। अब जो है आपको क्या करना है, यहाँ से बाहर आना है और यहाँ मैक्रो में आना है। और सपोज आप चाहते हैं कि एक Calculator नाम का एक मैक्रो बन जाए, कोई बात नहीं, क्रिएट हो गया। और यहाँ पे लिखना है लोड करो यूजर फॉर्म वन को और यूजर फॉर्म वन डॉट शो, मतलब उसको दिखा दो। अब ऐसा करने के बाद जब आप बंद करेंगे और मैक्रोज में जाएंगे तो ये देखिए आपका Calculator नाम का मैक्रो बना हुआ है। जब आप इसको रन करेंगे तो ये आपका Calculator का फॉर्म खुल गया और यहाँ पे आप दो अलग अलग वैल्यू को डालिए और सारे ऑपरेशन को परफॉर्म कीजिए। तो ये आपका इस तरह से ये आपका Calculator बन गया, है ना। तो आप लोग इसको घर पे प्रैक्टिस करेंगे इसका, और अपना अपना कमेंट जो है कैसा लगा आपको ये वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। और जो लोग हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, या जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो भी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन को दबा दें ताकि जो भी वीडियो का अपलोड होने का नोटिफिकेशन है वो आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचे। और कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें कि वीडियो आप लोगों को कैसा लगा, एक लाइक कर दें अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो। Thanks thanks a lot for watching.